Hello friends, welcome back to the channel. आज मैं एक बहुत बड़ी अपडेट लेके आया हूं रिगार्डिंग the UTS applications के ऊपर में। जैसा कि ये एक एप्लीकेशंस जिसमें बहुत से लोगों को प्रॉब्लम हुआ है कुछ पास्ट डेज़ में, इवन मैंने भी बहुत सारे इसमें प्रॉब्लम्स को थोड़े बहुत फेस किए हैं। सो यहाँ रिगार्डिंग में एक बहुत बड़ी अपडेट लेके आया हूँ जिसमें मैं इसके सारे एरर्स लाइक आपका जो टिकट बुक नहीं हो रहा था या फिर जो है उसमें आपके एरर हो रहे थे कुछ भी, तो उसके रिगार्डिंग है। But before starting of this video मैं यहाँ से आपसे कुछ शेयर करना चाहता हूँ। जैसा कि आज 1 नवंबर है, तो देखिए आज के ही दिन पे मैं टिकट एक बुक किया था। सो ये लाइव प्रूफ है आपके लिए कि आज मैंने जो है टिकट बुक की एंड ये सब चीज़ जो है ठीक ठाक मुझे यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिली, इसीलिए मैं आपके लिए अपडेट लेके आया हूँ। ठीक है, इसका इस्तेमाल मैंने जो है QR code के थ्रू जो है यूज़ करके ये टिकट के बुक किया था। QR code के तरह किस तरह से आप यूज़ करके टिकट बुक कर सकते हैं वो आपको आई बटन में वीडियोज़ मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। सो अब आते हैं इसके मेन जो इसके एरर्स रहते हैं रिगार्डिंग UTS applications की, तो उसके बारे में। तो देखिए सबसे पहले क्या करना है कि इसको आपको अपने प्ले स्टोर से लेटेस्ट वर्जन जो है उसको अपडेट कर लेना है, डाउनलोड करना है। ठीक है, एंड इसके पहले जितने भी लोगों का आ रहा था कि उनका लॉगिन में प्रॉब्लम हो रहा था या फिर टिकट एरर नहीं शो नहीं हो रही थी या फिर जो टिकट बुक हो जा रहा था और यहाँ पे शो नहीं कर रहा था, तो उसके रिगार्डिंग कि लॉकडाउन के समय में कुछ कुछ जगहों पे जो सर्विस जो है इसका बंद कर दिया गया था। ठीक है, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी कुछ वीडियोस बनाई है कि कुछ कुछ जगहों पे जो है इनका सर्विस बंद कर दिया गया था, वो जोन जो है अलाउड नहीं लिख रहा था, जहाँ जहाँ भी ये सर्विस अवेलेबल नहीं था तो वहाँ पे जोन not allowed. जब भी यहाँ पे आप कोई भी क्विक बुकिंग या फिर नॉर्मल बुकिंग या फिर प्लेटफॉर्म सीजनल कुछ भी बुक करने जाते थे तो this जो जोन is not allowed लिख रहा था या फिर इस तरह से कोई भी मैसेज दिखा रही थी। तो ये रिगार्डिंग पार्टिकुलर उस एरिया में हो रही थी। फिलहाल मैं बात कर रहा हूँ वेस्ट बंगाल की। यहाँ पे मैं बिलोंग करता हूँ वेस्ट बंगाल से, तो यहाँ पे मैं इस एप्लीकेशन को आज ही रिसेंटली आज के डेट पे यूज़ किया एंड मुझे यहाँ पे कोई भी एरर नहीं आई। और ये नॉर्मली आप देख सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे दिखा दूँ तो ये मेरी टिकट जो है आज ही मैंने इसे बुक की थी एंड ये बुक हो गई थी। ये जो है उसमें मुझे कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ और इसका रिगार्डिंग मैंने जो है अपने आर वॉलेट का इस्तेमाल करके इसे यूज़ किया है, तो इसमें मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ। मेरे आर वॉलेट में जो भी प्रीवियस बैलेंस थी वो इसी बैलेंस से जो है वो मेरा यहाँ पे टिकट कटा है। एंड इसका मैं आपको करंट दिखा देता हूँ, जो भी इसके प्रोसेस जो भी मेरा जो ट्रांजेक्शन्स हुए थे उसके रिगार्डिंग भी, तो वहाँ पे मुझे जो है कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हुआ था। जैसे कि आप देख रहे हैं ये आज की डेट है नवंबर में जो है इसे मैंने जो है बुक किया था, तो इसकी जो है यहाँ पे हिस्ट्री दिखा दे रही है। सो मेरा ये बनाने का वीडियो यही एम था कि आप लोगों के पास इन्फॉर्मेशन पहुँचे कि जो भी इसके रिगार्डिंग आप यूज़ करना छोड़ दिए थे या फिर जो किसी किसी को प्रॉब्लम हो रहा था तो वो अब प्रॉब्लम नहीं होगी। आप प्ले स्टोर से अपडेटेड इसके एप्लीकेशंस को यूज़ करके इसे यूज़ कर सकते हैं। एंड इसके ऊपर और भी बहुत सारी मैंने वीडियोज़ बनाई है। अगर इसके रिगार्डिंग अगर फिर भी आपके रीजन में या फिर ऐसा कोई एरिया है जहां पे आप इसको यूज़ कर रहे हैं एंड प्रॉब्लम हो रही है तो मुझे आप नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं उसके ऊपर जो है रिसॉल्व देने की कोशिश करूंगा। So till now thanks for watching video.